इस्राइल अपने हस्तित्व की जंग लड़ रहा है वहीं मेडिलीस्ट में उसके चारो तरफ ऐसा आग का चक्र तयार हो गया है जिस पर करम रखते इस्राइली सेना की उपर बम और बोले बरस रहे हैं जी हाँ पहले तो इस्राइल ने हिजबुल्ला की कमर तोड़ने के लिए पूरे लेपनान में पेजर डिवाइब, वोकी टॉकी, लैप टॉप और सोलर पैनल में ब्लास्ट कराकर हिजबुल्ला को दो टूग कह दिया कि वो उत्तरी बॉर्डर से वापस रोट जै लेकिन हिज पर कह दिया है कि वो उत्तरी बॉर्डर पर सेटलर्स को वापस नहीं आने देंगे और यही वज़ा है कि अब उत्तरी बॉर्डर पर इस्राइली सेना और हिजबुल्ला के लड़ाकों में फीशड जंग सुरू हो गई है दरसल हिजगुला ने उन्तरी बॉर्डर पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये हैं जिनने दो इस्राइली सैनिकों की मौत होई है जबकि 9 से जादा सैनिक खायल हुए है इस्राइली सैना का कहना है कि हिजगुला ने पश्चिमी गैलीली के या आरा इलाके में विस्कोटकों से लदा ड्रोन फायर किया जिसकी चपेट में आईडियाफ के जवान आ गए इस्राइली सेना का कहना है कि मारिक एसेनिक मेजर रिजर्विस्ट नैल फ्वार्सी जिनकी उम्र 43 साल थी वो 299 बटालियन के रिजनल ब्रिगेट के कमांडर थे इनके अलाबा 20 साल के टोमर केरेन जो गोलानी ब्रिगेट के 51 बटालन में तैनात थे उनकी भी मौत हो गई वहीं दूसरी तरफ इन हमलों के तुरंद बाद IDF के जेट्स ने रक्ष्टी लेबनान को तहलाना शुरू कर दिया था इस्राइली सेना के मुताबिक उसने लेबनान पर 19 सितंबर 2024 के रात को गाजा युद्ध के बाद अभी तक का सबसे बड़ा हमला किया IDF का कहना है कि उसने हिजगुला के रॉकेटों से लदे 100 से जाधा लॉंचर्स को उड़ा दिया IDF के मुताबिक हिजगुला इन लॉंचर्स से इसराइल पर हमला करने की तैयारी में था IDF का ये भी कहना है कि उसने इस हमले में हिजगुल्ला की कई बिल्डिंगों और हतियार डीपो को मिट्टी मिला दिया IDF के मताबिक हिजगुल्ला पर इस तरह के हमले आगे भी होते रहेंगे और इस सब कבीच इसराइल के रक्षा मंद्री यूव गैलेंट ने हिजगुल्ला से सीदे युदगा इशारा दे दिया है गैलेंट ने कहा कि वो हर हाल में उत्रीब ओर्डर पर सेटलर्स को वापस उनके घारों में पहुंचा कर रहेंगे हम कיימים בימים האחרונים סדרה של דיונים חשובים זהו שלב חדש במלחמה, יש בו הזדמנויות, אך יש בו גם סיכונים כבדי משקל חיזבאללה נמצא בתחושה של נרדפות ורצף הפעולות הצבאיות והביטחוניות שלנו יימשך היד שלנו הוא להחזיר את תושבי הצפון אל בתיהם בביטחון ככל שחולף הזמן, חיזבאללה ישלם, מחיר הולך וגובר ומקביל נמשיך ונקיים את המעמצ להשיב את החטوفים אל בתיהם ולמותית התרגונה חמאס הלכי אייסה نہیں ہے کہ ישראל کو یہ بات پتا نہیں ہے کہ היזבאללה سے سیدھے بھیڑنا اس کے لیے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے لیکن اس کے باوجود اب آئیڈیا فیجبללה سے لڑنے کے لیے کمرکس چھپی اور یہی وجہ ہے کہ اتری بارڈر کے آس پاس کے سٹیلمنٹس میں لوگوں کو بم شلٹر میں رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے فیجبללה سے لڑنے کے لیے کمرکس چھپی ہے اور یہی وجہ ہے کہ اتری بارڈر کے آس پاس کے سٹیلمنٹس میں لوگوں کو بم شلٹر میں رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے بارڈر کے لیے کہا جا رہا ہے